जय हिंद प्यारे बच्चों। चलिए जी, तो आज का हमारा जो सेशन है वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट ईडियम्स जो कि प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है। ठीक है, काफ़ी क्वेश्चन इसमें आपके पढ़े हुए हो सकते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं जो आपको आगे एग्जाम में हेल्प करेंगे। अब सबसे पहले आप वीडियो को इसको पॉज करो और फिर उसका आंसर देखो और दो और चेक करो फिर। तो जैसे पहला क्वेश्चन है इसमें, the eldest sister received the lion share of her father's property. देखिए सपोज करिए ये प्रॉपर्टी है और आपको इसका लायन शेयर मिलता है, तो लायन शेयर का मतलब होता है, यानी कि एक तरीके से ऐसे याद कर सकते हैं कि भैया शेर सबसे ज़्यादा हिस्सा लेता है किसी चीज़ में से, तो इसका मतलब द, लार्जेस्ट पोर्शन, किसी भी चीज़ का सबसे बड़ा हिस्सा। ठीक है, थ्रू थिक एंड थिन, जब जीवन में आप through thick and thin pass करते हैं तो इसका मतलब you pass through every situation. तो थिक एंड थिन का मतलब हो जाता है, uh, in good times and bad times, यानी कि थिक भी हो थिन भी हो, अच्छा और बुरा दोनों टाइप का वक्त। ठीक है, या इसको कह सकते हैं अंडर एनी सर्कमस्टांस। देखिए थर्ड क्वेश्चन में वंस कप ऑफ टी। अब कई बार कहते हैं यार politics is not my cup of tea, तो मतलब मैं इसे पसंद नहीं करता हूँ। And if something is your cup of tea, तो आप याद करिए कि चाय से कि भैया चाय का कप है वो आपको पसंद है, है ना, तो इसका मतलब है समथिंग चूजन और प्रिफर्ड थिंग, जिसको आप पसंद करते हैं उस चीज को। ठीक है, next, chew the scenery, scenery को चबाना क्या मतलब है? देखिए अब ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, होप मुझे जहां तक ऐसा लग रहा है आपको नहीं पता होगा इसके बारे में, तो इस तरह के क्वेश्चंस हैं जो इसमें डाले गए हैं स्पेशली। ठीक है, तो च्यू द सीनरी बहुत अच्छा ईडियम है ये, और इसका मतलब होता है टू एक्ट ओवरली इमोशनल। कुछ लोग होते हैं ना बहुत ज़्यादा इमोशनल, इमोशनल ठीक है, लेकिन ओवरली इमोशनल हो जाते हैं, तो that is called chew the scenery. ठीक है, ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड, देखिए कहीं ना कहीं जहां तक मेरे को लग रहा है ये भी आपको परेशान कर रहा होगा, इसमें काफी कुछ आज सीखने को मिलेगा आपको। तो ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड का मतलब होता है किसी भी काम को करने की स्पेशल नॉलेज या किसी भी काम को करने का स्किल, टैलेंट, उसे कहते हैं ट्रिक ऑफ द ट्रेड। यानी कि ट्रिक किसकी? ट्रेड की, व्यापार की, काम करने की ट्रिक। ठीक है, नेक्स्ट, इन अ नटशेल, ये मुझे जहां तक लगता है ये आपको पता होगा। इन अ नटशेल मतलब ब्रीफली, किसी चीज को संक्षेप में बोलना या संक्षेप में कहना। आउट फॉर द काउंट, अब ये कहीं ना कहीं फिर से आपके लिए एक नया ईडियम रहेगा जहां तक मुझे लग रहा है। अगर मैं आपकी बातों को सही पकड़ पा रहा हूं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। आउट फॉर द काउंट का मतलब होता है नींद में होना, अनकॉन्शियस होना, तो इन अ डीप स्लीप, गहरी नींद में होना, है ना, बहुत ज्यादा अनकॉन्शियस जैसा, मतलब if you are out for the count, इसका मतलब आप गहरी नींद में हैं। ड्रॉ द लाइन, अब अगर आपने लाइन ड्रॉ कर दी है तो इसका मतलब है कि आपने किसी चीज की क्या सेट कर दी है, लिमिट सेट कर दी है, तो इसका मतलब हो जाएगा टू सेट अ लिमिट, कि भैया अब इससे आगे नहीं जाएंगे आप।
चेंज ऑफ हार्ट, अब पता नहीं फिर से मुझे क्यों लग रहा है कि शायद ये भी ना आपको पता हो, जहाँ तक मैं फील कर पा रहा हूँ, बट तुक्के से आप शायद मार दें इसको। चेंज ऑफ हार्ट का मतलब है डिफरेंट ओपिनियन अबाउट समवन और समथिंग, किसी चीज के बारे में अपना ओपिनियन बदल देना या अलग कर देना, ठीक है, that is called change of heart. An eye wash, ये आपको पता होगा जहाँ तक मुझे लग रहा है। आई वॉश का मतलब है प्रिटेंस, दिखावा करना, है ना, झूठे आँसू बहाना। To lead someone by nose, इसका मतलब है किसी को कंप्लीटली कंट्रोल में करना, अपने काबू में कर लेना। लीड करना मतलब कंट्रोल में कर लेना। प्ले विद फायर, आग से मत खेलो, इसका मतलब कोई भी रिस्की काम मत करो, ये तो सिंपली लर्न हो जाएगा। टू फुट द बिल, जब आप पार्टी में जाते हैं और आपके सारे दोस्त साथ रहते हैं तो सभी लोग मिलके फुट द बिल करते हैं ना, तो इसका मतलब है टू मेक पेमेंट, तो फुट द बिल का मतलब हो जाएगा to pay the bill. Shooting fish in a barrel, देखिए मछली को बैरल में अगर शूट करोगे तो बड़ा आसान सा काम है, बाहर करोगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा पकड़ना उसको। तो इसका मतलब कोई भी काम जो बहुत आसान हो, एक्सेप्शनली इजी टू डू, मतलब बहुत ही आसान सा कार्य है। इन ब्लैक एंड व्हाइट, जब आप किसी चीज को ब्लैक एंड व्हाइट में लेते हैं तो इसका मतलब लिखित रूप से उसको लेते हैं, ठीक है। Long in the tooth, long in the tooth का जो मतलब बैठेगा बच्चों वो बैठेगा अगर if the person is long in the tooth, मतलब बहुत लंबा दांत हो गया, मतलब बहुत ही बूढ़ा आदमी हो गया, too old to do something, मतलब बहुत ही उम्र दराज हो जाना, इतनी उम्र हो जाना, इतनी ज्यादा उम्र हो जाना कि आप कुछ कोई काम तक नहीं कर सकते, ठीक है। थ्रू थिक एंड थिन, ये भी आया था। अंडर सरकम, देखो अब ऑप्शन बदल दिया ना, मैंने कहा था अंडर ऑल सर्कमस्टांसेस, हर परिस्थिति में। लायन शेयर किसी चीज का, देखो फिर से ईडियम वही है, ऑप्शन बदल गए, बिगेस्ट पार्ट या best part of a whole, किसी चीज का सबसे ज्यादा हिस्सा। To walk the tight rope, तो टाइट रोप पे चलना, तो इसका मतलब आप चलते हुए रोप, रस्से के ऊपर चलते हुए आप बहुत ज्यादा सतर्क हैं, सावधान हैं, तो टू बी वेरी कॉशियस या अलर्ट होना। At the drop of a hat, ये nda का भी पीवाईक्यू है, ये ssc में भी आ चुका है, ये airforce में भी पूछा जा चुका है। At the drop of a hat का मतलब होता है बिना देरी किए किसी काम को तुरंत कर देना। फीदर इन हिज कैप, अब किसी के कैप में फीदर लगा देते हैं तो एडिशनल अचीवमेंट, ठीक है, an achievement to be proud of, जिसके ऊपर हम प्राउड कर सकते हैं फील। स्टोन्स थ्रो मतलब कोई चीज शॉर्ट डिस्टेंस में ही होना, पास में ही होना, है ना, this is called at a stone's throw. Spill the beans का मतलब होता है to reveal a secret. Give away का मतलब बांटना भी होता है, रिवील भी होता है। ये बड़े काम की फ्रेजल वर्ब है भाई। जनरली हमको पता होता है गिव अवे का मतलब डिस्ट्रीब्यूट, लेकिन गिव अवे मतलब रिवील भी होता है, किसी चीज को उजागर करना भी होता है, ठीक है।
On the on thin ice, देखिए when you do something on thin ice, इसका मतलब है आप किसी काम को, वैसे तो आप ये लगा रहे होंगे जहां तक माइंड में, नहीं ये नया है इडियम आपके लिए। ऑन थिन आइस का मतलब होता है when you do something on thin ice, ठीक है, पतला सा मान लो आइस है और उसके ऊपर आप कोई काम कर रहे हैं, मतलब रिस्की काम कर रहे हैं आप, तो ऑन थिन आइस का मतलब होता है इन अ रिस्की सिचुएशन, ठीक है। तो कितने इडियम्स आपको नए सीखने को मिले कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के जरूर बताइएगा। तो ऐसी वीडियो के लिए जो न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो ये आपका हार्ड चैलेंज आता है, जो पीछे की वीडियो अगर आप छूटी है तो उनको जरूर रिवाइज करिएगा। हर दिन आपको नए और बेस्ट क्वेश्चंस मिलते हैं, ठीक है। और अगर कोई भी स्टूडेंट बेसिक से पढ़ना चाहता है और कॉन्सेप्चुअल पूरा सिलेबस कंप्लीट करना चाहता है, अगर उसका 2024 में कोई भी एग्जाम है तो संकल्प बैच अभी स्टार्ट ही हुआ है, एक महीना होने वाला है इसको, तो चाहे तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी क्लासेस आपकी ऑलरेडी चल ही रही हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।